डिजिटल भारत के निर्माड हेतु, सरकार ने कई कदम उठाए हैं। जैसे डिजिटल भुक्तान का विस्तार, पोस्टल पेमेंट बैंक, समान सेवा केंद्रों का विस्तार, इसी श्रंखला में ग्रामीर भारत में पंचायती राज मंत्राले की यह कड़ी पंचायतों के पर पंचायतों की गतवीधियों की रिपोर्टिंग में सुधार होगा, बलकि योजना की व्यापक्ता बढ़ेगी। इग्राम सुराज एप्लिकेशन से किसी भी ग्राम पंचायत की पूरी जानकारी एक ही स्थान पर मिल जाएगी। जैसे सरपंच, पंचों और पंचायत सच् विवरण, परिसंपत्ति का विवरण, ग्राम पंचायत विकास योजना, GPDP में की गई गतवीधिया, जनगरना 2011, मिशन अंतियोद है, सरवेक्षन रिपोर्ट आदी। सुराज में डेटा इंट्री की संख्या को तर्क संगत बनाया गया है। इसमें उप्योग करता के लिए यूजर फ्रेंट्ली इंटरफेस और सरल नेविकेशन भी है। इग्राम सुराज पंचायतों में की गई निमित डेटा इंट्री के आधार पर गतवीधियों की वास्तविक समय पर निगरानी और कार्यानुवन की स्थिती को दर्शाता है। इग्राम सुराज अप्लिकेशन के PF MS के साथ जुड़े होने के कारण सार्वजिनिक व्यकी निगरानी भी वास्तविक समय के आधार पर की जा सकती है। पंचायत की जानकारी को सुविधा जनत और शेग्र उपलब्ध करने के लिए उपियोग करता नागरी गूगल प्ले स्टोर से इग्राम सुराज मोबाइल एप भी डाउनलोड कर सकते हैं। अब यह जानकारी आपकी उंगलियों पर होगी मोबाइल एप के माध्यम से चैनित पंचायत के सदस्यों की जानकारी, पंचायत की गतविधियां, गतविध का नाम, योजना का नाम और राशी। चुने गए वित्य वश के लिए आमदनी और खर्च संबंधी जानकारी मिल जाएगी। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा इग्राम सुराज एप्लिकेशन शुरू किया जा रहा है।